नमस्कार and welcome you world affairs, मैं हूं prashant dhawan. Now recently आप लोगों ने क्वेश्चन काफी बार ये रेस किया कि रशिया और चाइना अपनी टीम्स चेस टूर्नामेंट में क्यों नहीं भेज रहे टू India. क्या यहाँ पर रशिया और चाइना पाकिस्तान के समर्थन में उतर गए हैं? यहाँ पर आप देख पाओगे, आपको आर्टिकल दिखेगा, इस पर मैंने वीडियो भी बनाई थी रिसेंटली कि कश्मीर के इशू को लेकर पाकिस्तान ने रिसेंटली chess olympiad जो शुरू हो चुका है भारत में, बड़ा चेस टूर्नामेंट है, इससे पुल आउट कर लिया है। पाकिस्तान का ऑफकोर्स कहना यह था कि जो ये टॉर्च है, चेस टूर्नामेंट की जो टॉर्च है, ये पूरे India में गई है और जम्मू कश्मीर में भी सिंस ये टॉर्च गई है, इसलिए पाकिस्तान इस टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता। अब इसके बाद कई लोगों ने यहाँ पर यही पॉइंट आउट किया कि India का टूर्नामेंट काफ़ी अब कमज़ोर हो गया है क्योंकि चाइना भी यहाँ पर पार्टिसिपेशन नहीं कर रहा, रशिया भी पार्टिसिपेशन नहीं कर रहा, तो क्या रशिया और चाइना ने भी बॉयकॉट कर दिया India का टूर्नामेंट? तो यहाँ पे आपको समझना होगा डिफरेंस कि रशिया चाइना का केस क्या है, पाकिस्तान का केस क्या है। पाकिस्तान की सरकार ने ऑन रिकॉर्ड ये कहा है कि हम India का chess olympiad बॉयकॉट कर रहे हैं। रशिया चाइना ने ऐसा कुछ नहीं कहा। तो डिस्कस करेंगे रशिया चाइना का केस क्या है, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि हाल ही में वो कौन सा वर्ल्ड लीडर है जिसको विंस्टन चर्चिल लीडरशिप अवार्ड दिया गया है? जी हाँ, विंस्टन चर्चिल जो खुद रिस्पॉन्सिबल थे बहुत से लोगों की मृत्यु के लिए, इनके नाम पे यू के का फेमस अवार्ड है। आपको बताना है कि किस वर्ल्ड लीडर को ये अवार्ड मिला है। ये है यहाँ पे आपकी option, Joe Biden, Narendra Modi, Zelensky या फिर शिंजो आबे। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। ऑलराइट, तो सबसे पहले हम यहाँ पर जानेंगे कि चाइना पार्टिसिपेशन क्यों नहीं कर रहा, फिर मैं आऊंगा रशिया के केस में, क्योंकि दोनों कंट्रीज की जो प्रॉब्लम्स हैं वो भी काफी डिफरेंट है। चाइना की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर चल रही है जीरो कोविड पॉलिसी पिछले कई महीनों से, एक्चुअली ऑलमोस्ट साल ही हो गया है। लंबे समय से चाइना के एथलीट्स, इनके स्पोर्ट्समैन, इन्होंने किसी भी इंटरनेशनल स्पोर्टिंग इवेंट में पार्टिसिपेट नहीं किया है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताता हूं, नवंबर दो हज़ार इक्कीस में हुआ था उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद में वर्ल्ड वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप का टूर्नामेंट। चाइना ने यहां से पुल आउट कर दिया और इसका कोई प्रॉपर रीजन भी नहीं बताया। सेम चीज इन्होंने करी फ्रांस के साथ। फ्रांस ने रिसेंटली होस्ट किया है वर्ल्ड फिगर स्केटिंग चैंपियनशिप को, और चाइना मैं आपको बता दूं एक काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग कंट्री है फिगर स्केटिंग को लेकर। रिसेंट ओलंपिक्स में चाइना ने जीता था गोल्ड मेडल इस स्पोर्ट में, तो चाइना ने वर्ल्ड फिगर स्केटिंग चैंपियनशिप में भी भाग नहीं लिया। यहाँ पर आप देख पाओगे Olympic pairs champions are not entered in world figure skating championship, और इसका भी कोई प्रॉपर रीजन चाइना ने दिया नहीं है। और सेम केस इन्होंने यहाँ पर किया है India के साथ। India का जो chess olympiad है वहां पर China ने टीम भेजने का जो रीज़न है ये बताया नहीं है, ना फ्रांस में बताया था ना किसी और कंट्री में ये लोग बता रहे हैं। मगर असल रीज़न सबको पता है कि कोविड की सिचुएशन चाइना में आउट ऑफ कंट्रोल है, गवर्नमेंट पैनिक कर चुकी है। ऑल टुगेदर इन्होंने इंटरनेशनल ट्रैवल रिस्ट्रिक्ट कर दिया है बड़े स्केल पर। तो ये कहना काफ़ी इनएक्यूरेट होगा कि चाइना ने बॉयकॉट कर दिया है इंडिया का chess olympiad. ना ये तो हमने बात कर ली है चाइना की, Russia का केस बहुत ही डिफरेंट है और हो सकता है कि Russia के कुछ प्लेयर्स एक्चुअली इंडिया में पार्टिसिपेट करने आए भी। समझाता हूं आपको हुआ क्या यहाँ पर। इंटरनेशनल स्पोर्ट्स में आप अगर देखो तो Russia पे काफी लंबे समय से क्रैकडाउन चल रहा है। Russia के एथलीट्स पे ये आरोप लगा कि ये लोग सब्सटेंस अब्यूज करते हैं, ड्रग्स लेते हैं अपनी परफॉर्मेंस को एनहेंस करने के लिए, इस वजह से ओलंपिक से Russia को बैन कर दिया गया। उसके बाद हमने ये देखा कि जब Russia ने यूक्रेन पे आक्रमण कर दिया तब से तो हम देख रहे हैं कि कंप्लीट इंटरनेशनल स्पोर्ट्स में, वीडियो गेम्स में, हर जगह कहीं भी Russia का झंडा इनको दिख जाए ना, इसको ये रिमूव करने की कोशिश करती है। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। आज के समय FIFA, World Basketball Championship, weight lifting championship, basically कोई भी ग्लोबल स्पोर्ट हो, वहां से Russia को कंप्लीटली बैन कर दिया जा चुका है। और बैन इस हद तक ये लोग इंप्लीमेंट कर रहे हैं कि वीडियो गेम्स में भी दिख रहा है ये बैन। अब फॉर एग्जाम्पल फुटबॉल की एक बहुत ही फेमस वीडियो गेम है फीफा, तो फीफा का जो लेटेस्ट वर्जन आया है फीफा ट्वेंटी टू, इसमें भी आप देखोगे Russia का झंडा, Russia की नेशनल टीम, ये सब रिमूव कर दिए गए हैं। अब तो लोग ये भी कह रहे हैं कि थोड़े बहुत जो रशियन यहाँ पे फुटबॉलर्स हैं जो बाकी यूरोपियन क्लब में खेलते हैं ना, उनको भी हटा दो। बेसिकली Russia का कोई प्लेयर, कोई झंडा कहीं पर भी दिखना नहीं चाहिए। और ये बैन सिर्फ Russia पर नहीं है, आप देखोगे कि बेलारूस पर भी सिमिलर टाइप का बैन लगाया गया है। और जो संगठन ये मेजर चेस टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज करवाता है F I D E, the International Chess Federation, इन लोगों ने भी ये कहा है कि देखो Russia के प्लेयर्स खेल सकते हैं मगर Russia के झंडे के अंदर नहीं खेलेंगे। मतलब कि कहीं अगर वो टूर्नामेंट में जा रहे हैं तो वहां पर Russia का झंडा नहीं लगेगा। ये लोग आप कह सकते हैं एज न्यूट्रल प्लेयर्स पार्टिसिपेट कर सकते हैं, मगर उसके आगे ये लोग अपनी कंट्री को रिप्रेजेंट नहीं कर पाएंगे। तो हो सकता है कि Russia की तरफ से कुछ प्लेयर्स भारत में आए मगर वो Russia के फ्लैग को यूज नहीं कर पाएंगे, वो लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं इंडिया में एज न्यूट्रल्स। अच्छा, अब यहाँ पर आप कहोगे चलो ठीक है, फिर Russia के जो बड़े ग्रैंड मास्टर्स हैं वो इंडिया में शायद आ ही जाएंगे। देखिए कई ग्रैंड मास्टर्स Russia के इंडिया में नहीं आ पाएंगे। रीजन मैं आपको बताता हूँ क्या है। Russia के कई जो फेमस चेस प्लेयर्स हैं, अब फॉर एग्जांपल Russia के आज के समय सबसे बड़े चेस स्टार है सर्गेई कैराकिन। जिस तरीके से इंडिया में है विश्वनाथन आनंद, वैसे ही Russia में है सर्गेई। तो रिसेंटली सर्गेई ने यह कह दिया कि ये सपोर्ट करते हैं Russia का इन्वेजन ऑफ यूक्रेन। अब ये जो स्टेटमेंट है बड़ी कंट्रोवर्शियल है और इस स्टेटमेंट की वजह से सर्गेई को बैन कर दिया गया छह महीने के लिए। यहाँ पर आप देख पाओगे grand master ruled out of competitions by F I D E for six months. और इसी तरीके से बहुत सारे रशियन चेस प्लेयर्स को इंडिविजुअल लेवल पर भी बैन कर रखा है Russia को सपोर्ट करने के लिए। ऑब्वियसली जब इंटरनेशनल चेस फेडरेशन Russia के प्लेयर्स को दंडित करेगा Russia की वॉर को सपोर्ट करने के लिए, तो पुतिन इनके डिफेंस में आएंगे। तो व्लादिमीर पुतिन ने खुद इन चेस प्लेयर्स को अवार्ड दिए हैं for publicly supporting the Ukraine war. तो Russia का केस कंप्लीटली डिफरेंट है। India चाह कर भी Russia की पार्टिसिपेशन को अप्रूव नहीं करवा पाएगा। This is a very important thing to understand. अब यहाँ पर आप कहोगे तो इस सबसे फायदा किसको होगा? देखिए, दो कंट्रीज को फायदा होगा, यू एस ए और India. India के मेडल के चांसेस काफी हद तक बढ़ गए हैं क्योंकि चाइना और Russia दोनों यहाँ पर पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहे होंगे, दोनों बड़ी चेस पावर्स हैं। उसके अलावा यू एस ए के भी चांसेस काफ़ी हद तक बढ़ गए हैं, यू एस ए के भी काफ़ी अच्छे चेस प्लेयर्स हैं। तो मोस्ट प्रॉब्ली आप देखोगे कि यू एस और India बहुत से मेडल जीतेंगे in the upcoming Chennai chess olympiad. तो मैं उम्मीद करता हूं कि यहाँ पे आपको मिल गई होगी क्लैरिटी कि पाकिस्तान ने क्यों पुल आउट किया है और चाइना और Russia का अलग रीजन क्या है। दोनों को कंफ्यूज मत कर लेना, every country has its own reason. ना वापस आते हैं क्वेश्चन की तरफ कि विंस्टन चर्चिल लीडरशिप अवार्ड ये रिसेंटली प्रेजेंट किया गया है किस लीडर को? तो सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन ऑप्शन सी जेलेंस्की। जी हाँ, जेलेंस्की को रिसेंटली यू के के प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन, जी हाँ बोरिस जॉनसन अभी भी अपनी जो ड्यूटीज है एज प्राइम मिनिस्टर ये निभा रहे हैं। तो बोरिस जॉनसन ने रिसेंटली ये जो अवार्ड है ये दिया है व्लादिमीर जेलेंस्की को। ये यहाँ पे है विंस्टन चर्चिल लीडरशिप अवार्ड। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आज है आखिरी दिन unacademy की ट्वेंटी परसेंट सेल का। आज रात बारह बजे के बाद सेल ऑफिशियली खत्म हो जाएगी। तो कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेंगे लिंक S S C, U P S C, bank के। फॉर एग्जांपल let's say आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर एस एस सी, तो आपने एस एस सी के लिंक पे यहाँ पर क्लिक किया तो आपके सामने खुल जाएगा यहाँ पर ये पेज। और अगर यहाँ पे आपको मैसिव डिस्काउंट पाना है तो सिंपली यहाँ पर कोड यूज़ करो P D ten and prices will start falling. यहाँ पर आप देख पाओगे सिर्फ two seventy rupees per month में आप परचेज कर सकते हैं चौबीस महीने का एस एस सी कोर्स। और अभी छः महीने का एक्सटेंशन ऑफर भी चल रहा है, तो चौबीस महीने नहीं, आपको टोटल तीस महीने मिलेंगे। ये ऑफर आज रात बारह बजे खत्म हो जाएगा। छः महीने का भी आपको ऑफर नहीं मिलेगा इसके बाद, ना ट्वेंटी परसेंट ऑफ का। So use the code P D ten and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.